अस्सलामुअलैकुम। दोस्तों, उम्मीद करता हूँ आप सब अच्छे होंगे और दुआ करता हूँ मालिक आपको और आपकी फैमिली को हमेशा सलामत और खुश रखें। दोस्तों, अगर आप फ़ॉरेन में जॉब करना चाहते हैं या इस टाइम फ़ॉरेन में है या कुछ टाइम के बाद जॉब के लिए आप जाने वाले हैं, तो एक नया कानून हमारे सामने आया है। आजकल जगह जगह पे इस टाइप का ऐड चलता है और उस ऐड के अंदर एक तनाजुल नाम का वर्ड आपको दिखाई दिया होगा। तो ये तनाजुल क्या है, इसकी हकीकत क्या है, इसमें हमारा क्या नुकसान है, क्या फ़ायदा है, ये जानना हमारे लिए बहुत ज़रूरी है। अगर आपने इसके बारे में जानकारी नहीं ली, आप फ़ॉरेन में चले भी गए तो आपने जो भी जाने का खर्च किया है वो बर्बाद हो सकता है और जाने के बाद आपके साथ बहुत सारी प्रॉब्लम्स हो सकती है। फॉर एग्ज़ाम्पल, चार पाँच महीने के बाद अगर आपको सैलरी नहीं मिलती है तो भी आप कुछ नहीं कर सकते। तो इन सब नुकसान से बचने का तरीका क्या है वो आज के इस वीडियो में आपको पूरी जानकारी देने वाला हूँ। तो इस वीडियो को एंड तक देखते रहिए और बिल्कुल भी स्किप मत कीजिए और जितना हो सके वीडियो को शेयर करें और लाइक करें ताकि किसी के काम आ जाए। तो सबसे पहले तो मैं आपको ये बता दूं कि तनाजुल जो है, अगर आप किसी कंपनी में जॉब करते हो और उस कंपनी के साथ आपका दो साल का, तीन साल का जो भी एग्रीमेंट है, उस एग्रीमेंट के पूरा होने से पहले आपको किसी वजह से जॉब छोड़नी पड़ रही है या आपको जॉब से निकाल दिया जाता है, तो ऐसे में ये कंपनी छोड़कर जाहिर सी बात है आप दूसरी कंपनी में जॉब के लिए जाओगे। तो ये कंपनी छोड़कर दूसरी कंपनी में जॉब को ज्वाइन करने का जो जेन्युइन तरीका है उसको बोलते हैं तनाजुल। इसलिए जब भी कभी आपके सामने कोई ऐसी बात हो, आपको कंपनी से निकाला जाए या आप खुद किसी वजह से जॉब छोड़कर दूसरी कंपनी में जाए, तो जिस कंपनी में आप जॉब करते हो उस कंपनी को छोड़ने से पहले आप तनाजुल उनके पास से ले लें। पहले पहले तो वो मना करेंगे कि आप किसी भी जगह पे जाके काम करो, हमको कोई प्रॉब्लम नहीं है। लेकिन अगर आप बिना तनाजुल लिए चले गए और बाद में आपको कोई प्रॉब्लम होती है तो वो बहुत बड़ी प्रॉब्लम होगी आपके लिए, क्योंकि आपको इसके बारे में जानकारी नहीं होगी। और एक कंपनी से जॉब छोड़कर दूसरी कंपनी में जॉब को ज्वाइन करने का जेन्युइन और बेस्ट तरीका यही है। इसलिए जो लोग भी जेन्युइन तरीके से जॉब दिलाते हैं, आपकी जॉब लगवाते हैं, वो बिना तनाजुल के आपकी जॉब नहीं लगवाएंगे। ये उनके अच्छे काम करने का तरीके की निशानी है। और ये वीडियो मैं इसलिए बना रहा हूँ कि इस वीडियो की और इस तनाजुल के बारे में जानकारी की सबको बहुत ज़रूरत है।
क्योंकि जिस बीमारी की वजह से हम लोग पूरी दुनिया में लोग परेशान हैं, जिसकी वजह से छोटी छोटी कंपनियां काफ़ी सारी बंद हो गई और बड़ी बड़ी कंपनियों में से कुछ लोगों ने खुद से जॉब छोड़ दी या कुछ लोगों को निकाल दिया, कम स्टाफ में काम कर रहे हैं। तो ऐसे में ये कंपनी छोड़कर दूसरी कंपनी में जाना, दूसरी कंपनी को छोड़कर तीसरी कंपनी में जाना, ये बात आम हो चुकी है आजकल के दिनों में, इसीलिए मैं वीडियो बना रहा हूँ। तो जनरली क्या होता है कि जिस कंपनी में आप जॉब करते थे, किसी वजह से आपको निकाल दिया या किसी वजह से आपने जॉब छोड़ दी, तो कंपनी वाले आपको सीधा सीधा बोल देते हैं कि हमारे पास काम नहीं है, आप दूसरी जगह पे काम करोगे, हमको कोई प्रॉब्लम नहीं है, आप दूसरी जगह पे जाके दूसरी कंपनी में जॉब कर सकते हो, हमको कोई प्रॉब्लम नहीं है। प्रॉब्लम उनको तो कुछ नहीं होगी, प्रॉब्लम आपको बहुत बड़ी हो सकती है। मान लो आपने दूसरी कंपनी में जॉब ज्वाइन कर ली बिना तनाजुल के, आपको जॉब मिल भी गई, आपका काम अच्छा भी हो रहा है, दो महीने हो गए, तीन महीने हो गए, कोई बात हो गई, फॉर एग्जांपल आपको तीन महीने चार महीने के बाद सैलरी नहीं मिली, तो आप क्या करोगे? आप उनसे बात करोगे, अगर नहीं देंगे तो आप जाकर लेबर कोर्ट में शिकायत करोगे, जिसको मकतब आमिल बोलते हैं। तो वहाँ के लोग जब आपकी कंपनी से बात करेंगे तो वो ये बोल सकते हैं कि ये आदमी हमारी कंपनी में काम नहीं करता है, और इसका कोई सबूत भी नहीं है कि आप उस कंपनी में काम करते हो, क्योंकि आपका जो वीज़ा है, आपका जो अकामा के साथ जो डिटेल्स है वो तो पुरानी कंपनी की है, जो कंपनी आप छोड़ कर आए हो। अगर वो पुरानी कंपनी के साथ भी रिक्वेस्ट करे कि आपने इनके साथ क्यों ऐसा किया, तो पुरानी कंपनी वाले ये बोल सकते हैं कि ये तो हमारी कंपनी छोड़कर भाग गया है। आपको सैलरी मिलने से तो रही, उल्टा आप कंपनी छोड़कर भागने के जुर्म में पकड़े जाओगे, आपके साथ जुर्माना भी हो सकता है, आपको जेल भी हो सकती है और आपको बैन भी किया जा सकता है कंट्री में। तो अभी आपको पता चल गया होगा कि तनाजुल लेना कंपनी से कितना ज़रूरी है। जब तक चलेगा तब तक चलेगा, कोई प्रॉब्लम नहीं, लेकिन कल क्या होने वाला है वो तो हमको पता नहीं है। इसलिए आप हमेशा याद रखें कि कॉन्ट्रैक्ट पूरा होने से पहले अगर आपको जॉब से निकाल दिया जाए या खुद से जॉब छोड़कर जाना पड़े तो बिना तनाजुल के ना जाए। उनको बोलें, उनके साथ जिद करें, अगर आप हमको जॉब से निकाल रहे हो तो हमको तनाजुल दे दो, हम दूसरी जगह पर काम कर लेंगे। और साथ साथ ये भी बता दूं कि दूसरी जगह पर जॉब के लिए तनाजुल ज़रूरी नहीं है, लेकिन आपको प्रॉब्लम ना हो और जेन्युइन तरीके से आप बिल्कुल आराम से जॉब करें, इसके लिए मैंने आपको जानकारी दी है और आज के समय में ये जानकारी बहुत ज़रूरी थी।
दोस्तों, मैं अपने चैनल पे ऐसे ही इंटरेस्टिंग और लेटेस्ट जॉब की जानकारी देता हूँ। अगर आप मेरे चैनल पे नए हैं तो मैं आपको बता दूं कि मैं labour, helper, manager, engineer, supervisor और भी बहुत सारी कैटेगरी की जॉब की जानकारी देता हूं और वीज़ा और मेडिकल से रिलेटेड जो भी अपडेट होता है मैं अपने चैनल पे वीडियो बना के पोस्ट करता हूं। तो आपने अभी तक मेरे चैनल को subscribe नहीं किया है तो चैनल को subscribe करके पहले वाले बेल आइकन को प्रेस करें। अगर आपने पहले से चैनल को subscribe करके रखा है तो आपका बहुत बहुत धन्यवाद। उम्मीद करता हूँ आज के वीडियो के अंदर जो जानकारी दी है आपको पसंद आया होगा, और पसंद आए तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करें, शेयर करें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में किसी नई जानकारी के साथ, तब तक के लिए खुदा हाफिज़।